Hello everyone, welcome to my channel. मेरा नाम पूजा राय है और मैं आप लोगों को सिलाई सिखाने का काम करती हूँ। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको घर में चाहिए। अब उसमें से हम निकालेंगे दो पेज। दो पेज को हम देखिए, दो पेज है, हमें इस तरीके से ना फोल्ड करके हमें ऐसे फोल्ड करना है। फोल्डिंग ये हो गई चौड़ाई और ये हमारी हो गई लंबाई। अब हमें सबसे पहले निकालना है कंधा, जो कि रखेंगे हम छः इंच। यहाँ पे गले के लिए रखेंगे ढाई इंच और लंबाई रखेंगे पाँच इंच, चौड़ाई नीचे के भी ढाई इंच ही होगी। ये हो गया। अब यहाँ से इसकी लंबाई रखेंगे हम साढ़े पाँच इंच। साढ़े पाँच इंच रखने के बाद जितना चौड़ा आपको बनाना है उतना हम रखेंगे ऐसे करके यहाँ पे, और यहाँ से सात इंच, यहाँ से सात इंच लंबाई निकालेंगे। ये हो गया। यहाँ से दस इंच रखेंगे हम सूट की नीचे की चौड़ाई के लिए। देखिए यहाँ से ये वाला। अब यहाँ पे हम फिटिंग के लिए कितना हम एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हैं ये हम दिखा रहे हैं। अगर हमारा चौड़ाई आठ है, सोलह है, तो हम उन्नीस लेंगे। ठीक है, तो ये हम मतलब एक्स्ट्रा कपड़े लेने के लिए आप लोगों को बता रहे हैं। ये है हमारा पाँच इंच और ये है हमारा छः इंच, यहाँ से है साढ़े पाँच इंच और सीना आपको नौ इंच हमने बताया है। अगर आपका सीना नौ इंच है तो नीचे के हिप के लिए आपको दस इंच चाहिए। अब इसके बाद जो नीचे की फोल्डिंग होती है, अगर आप लेगी सूट पहनते हो तो थोड़े से चौड़े बनाएं, अगर आप पटियाले पे पहन रहे हो तो आप पतले बना सकते हो, अदरवाइज़ अगर आप लेगी सूट पहनना रहे हो तो उस पर थोड़ा सा चौड़ा हम बना सकते हैं। ये हो गया। इसके बाद हमें थोड़ी सी गहराई लगानी है इस तरीके से। अगर आपको डिज़ाइन बनाना चाहे है या आप चाहते हो तो आप ऐसे करके डिज़ाइन भी बना सकते हो, अदरवाइज़ स्किप करें, इसको नहीं बनाना है तो ना बनाएं। फिर उसके बाद हम लगाएंगे आर्म होल की गहराई। इसके बाद ये हमारी पीछे की गहराई है और ये वाली हमारी आगे की गहराई है। आगे की गहराई हमेशा आप रखें, चाहे वो बाजू हो, सूट हो या फिर बिना बाजू का हो, ये आप ध्यान रखें। इसके बाद हम कटिंग करेंगे। कटिंग करने से पहले अगर आपका निशान एक बार में अच्छा नहीं लग रहा है, बिगड़ जा रहा है, तो इसको पलट दें। पलट देंगे तो आपको उधर एकदम सिंपल पड़ेगा, वहाँ से आप बिल्कुल अच्छे से निशान लगा सकते हो। फिर भी गलत हो जाता है तो इसको जैसे अंदर से फोल्ड किया हमने, उसे आप बाहर से फोल्ड करें तो भी आपका सिंपली तैयार हो जाएगा लगाने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे मेरे कहने का मतलब ये है कि आपको दूसरे पेपर की यूज ना करनी पड़ेगी और आप यहीं से कई चक्कर या कई बारी आप इसमें निशान लगा सकते हो। फिर इसके बाद हम गले की कटिंग करेंगे ऐसे करके, ये हम गोल ही बनाएंगे। देखिए ये हो गया इस तरीके से आगे का। अब हमें पीछे वाले को भी देखिए ये है हमारा पीछे का, तो ढाई इंच हम इसमें भी घटाएंगे। ढाई इंच घटाने के बाद नीचे एक इंच हम गहराई देंगे इसे, ताकि हमारा गला अच्छे से बैठ जाए। पीछे हमें गला नहीं गिराना है। तो जैसे रेडीमेड सूट में हम ख़रीद रहे हैं आजकल, तो उसमें ना कॉलर होता है और ना पाइपिंग होता है, तो आप जैसे आप बनाना चाहो वैसे बना सकते हो, लेकिन अगर आप कॉलर बनाना चाहो तब भी आप ऐसे ही कटिंग करोगे। इसके बाद हमें पाइपिंग बनाना है गले पे भी और बाजू पे भी। तो उसके लिए हम जितना कपड़ा या पेपर लें तो उसे हम ऐसे फोल्ड करेंगे तीरा करके। तीरा करके क्यों? क्योंकि इसमें यहाँ से डेढ़ डेढ़ इंच की डिस्टेंस पे हम निकालेंगे पट्टी। तीरी पट्टी या तिरछी पट्टी हम इसलिए निकालते हैं ताकि उस कपड़े में लचक रहे और अच्छे से पाइपिंग बन जाए, ठीक है। तो पाइपिंग में अगर आप पाइपिंग डोरी अगर आप लेते हो, देखते होगे कि उसमें भी थोड़ी सी तनाव आप कर सकते हो, तो इसलिए ताने बाने को थोड़ा सा हम अलग कर देंगे तो इसमें लचक आ जाती है और ये अच्छे तरीके से बन जाता है। इसके बाद लगाने के बाद इसकी कटिंग कर लें। कटिंग करने के बाद आपको सिलना कैसे है ये भी देख लीजिए। यहाँ से हम रखेंगे इसको ऐसे रखेंगे सिल लेकर, और दूसरे साइड से भी ऐसे रखेंगे इसको भी सिल कर। सारी पट्टियों को हम जॉइंट करके रखेंगे क्योंकि बाजू में और गले में सब में लगाना है, तो इकट्ठे जॉइंट कर लेंगे तो आपको झंझट बार बार का नहीं होगा। ये हो गया। इसके बाद हम ये पीछे वाला है और इसके बाद हम इस पर आगे वाले को अटैच करेंगे यहाँ से इस तरीके से। अब इस पर हम सिलाई बना लेंगे दोनों साइड। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को हिट करें ताकि नोटिफिकेशन बेल बज जाए और आप मेरी वीडियो को जल्दी से देख पाएँ। अगर आप हमारे चैनल पे नए होगे तो आपको पता ना हो शायद, लेकिन आप फर्स्ट दिन से सिलाई सीखना चाहते हो सुई धागे से पेपर से ही, तो सर्च करें सिलाई सीखने का आसान तरीका पहला दिन, वहाँ से आप मेरी सारी वीडियो को देख करके सीख सकते हो और दूसरे को भी सिखा सकते हो। बिल्कुल फ्री है, इसमें आपका कोई पैसा नहीं जा रहा है। सब्सक्राइब करोगे तभी आपका कोई पैसा नहीं जाएगा। Please like share and subscribe कर दीजिए। खुद भी देखिए और दूसरों को भी प्रेरित करिए कि वो भी कुछ सीखें। दूसरे के भरोसे हमें नहीं बैठना चाहिए, चाहे वो मैं खुद क्यों ना हूँ। हमें कुछ ना कुछ अपने लिए भी करना चाहिए और अपने फैमिली के लिए भी करना चाहिए, ताकि हम किसी के ऊपर बोझ ना बने। लड़कियों को ऐसे भी सब कहते हैं कि लड़कियाँ बोझ हैं, तो मैं मैं अपनी फैमिली के लिए नहीं बोझ हूँ। ये आप डिसाइड करिए कि आप क्या हो, लेकिन मैं तो नहीं हूँ। मैं सबसे कहती हूँ मैं नहीं बोझ हूँ और ना मैं मछली हूँ कि मैं सड़ रही हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ आप अपने अंदर भी डालिए कि हमें बोझ नहीं बनना यार, प्लीज़। लड़की हो या फिर औरत हो या शादी कर चुकी हो या हो रही हो, यही होता ना कि पहले डैडी के ऊपर बोझ रहो, फिर सास ससुर के ऊपर बोझ रहो, फिर पति के ऊपर बोझ रहो, फिर बच्चों के ऊपर बोझ रहो। इतने बोझ सब कह करके दिमाग में हम लोग को डाल दिए ना कि हम लोग बोझ हैं, लेकिन मैं बोझ नहीं हूँ। मुझे नहीं बोलना बोझ किसी पे। मैं खुद अपने पैरों पे इतनी अटल हूँ कि मैं औरों की बोझ को भी उठा सकती हूँ। जैसे कि लोग कहते हैं कि बोझ है, तो मेरे लिए कोई भी बोझ नहीं है। मैं सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अच्छे से उठा सकती हूँ और मैं इतनी काबिल हूँ कि मैं अपने साथ साथ दस लोगों की और भी मदद कर सकूँ। तो मेरे पास हाथ पैर हैं, ऐसा नहीं है कि मेरे पास हाथ पैर नहीं हैं और मैं कुछ कर नहीं सकती। तो प्लीज़ ऐसी हम सोच बदल देंगे अपनी कि हम भी कुछ कर सकते हैं, तो शायद हम कुछ कर पाएँ। जब तक ये हम सोचेंगे कि हम नहीं होगा या फिर नहीं कर पाएंगे, तो ये चीज़ ये होता रहेगा, ये रिविजिंग होता रहेगा हमेशा से, जैसे कि होता आया है। तो मुझे ये नहीं सोचना है कि नहीं होगा, मेरा सोचना ये है होगा क्यों नहीं, ऐसा तो कोई काम है नहीं कि होगा नहीं। यही चीज़ हम बदल लें तो शायद हमारी लाइफ और भी अच्छी और बेहतर हो सकती है। अब आती हूँ इस वीडियो पे। अब हम जैसे कि पाइपिंग बनाया जाता है आम तौर पे, वैसे ही पाइपिंग बना रही हूँ मैं। और सीधे की तरफ से सिलने के बाद उल्टे की साइड फोल्ड करना है दोनों साइड का। दोनों साइड हम पाइपिंग बना लेंगे, इधर भी और उधर भी। इसके बाद हम नेक की कैसे बनाते हैं ये देख लीजिए। यहाँ से हल्के से फोल्ड करने हैं, पेपर हो या फिर कपड़े हो, आप हल्के से फोल्ड करें। और फोल्डिंग करने के बाद यहाँ से सिलना स्टार्ट करेंगे। और अगर ये पाइपिंग फट रहा है आपका तो इसे आप थोड़ा सा फोल्ड करके चिन्नट आ जाएगा उसमें, तो आपका पेपर नहीं फटेगा। तो इस तरीके से आप गोल राउंड करके सिल लेंगे। गोल राउंडिंग करने के सिलने के बाद सेकंड प्रोसेस पे आएंगे।
ये तैयार करते जाएंगे और फिर हम इसे एक बारी और फोल्ड करेंगे यहाँ से। देखिए ये पूरा भी अंदर जा सकता है तुरपई के लिए, लेकिन हाफ ही फोल्ड करेंगे और हाफ हम अंदर करेंगे, ऐसे करके हाफ फोल्ड करेंगे और हाफ अंदर करेंगे, ऐसे करके। तो इस पर हम अच्छे से सिलाई भी बना सकते हैं और प्रॉपर ये बहुत ही अच्छा बैठता भी है। देन इसकी दो तीन फ़ायदे हैं। ये फ़ायदे हैं कि आपको तुरपाई नहीं करना पड़ता और आपके गले पे अच्छे से बैठ भी जाता है। तीसरी बात यह है कि आपको कॉलर भी नहीं बनाना है। और चौथी बात यह है कि आपको बहुत ही खूबसूरत ये लगेगा भी, ठीक है। तीन से चार फ़ायदे ये हमें दे देता है पाइपिंग। फिर इसके बाद आते हैं फिटिंग के लिए। जैसे कि मैंने पहले कहा कि हमें डेढ़ इंच कपड़े एक्स्ट्रा लेने होते हैं सूट के लिए, किसी भी कपड़े के लिए, लेडीज़ कपड़ों के लिए। तो आठ इंच की फिटिंग हमने बताई थी कि हमें आठ पे लगाना है, तो एक साइड तो हमारा लगा हुआ है, दूसरी साइड हम आठ पे लगाएंगे, आई मीन सोलह पे। फिर उसके बाद यहाँ से नीचे सात इंच लगाया और यहाँ से ये हमारा दस इंच है। अब इसी के अकॉर्डिंग हम उस साइड भी लगाएंगे, लेकिन यहाँ से सात और यहाँ से दस। देखिए ये हमारा कंप्लीट हो गया। इसे हम चौदह है बीच की कमर का और ये सीने का सोलह है और हिप का भी हम सोलह रखेंगे। तो ये कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से आपको सिलना कैसे है, जैसे कि निशान बना हुआ है वैसे ही सिलें। अदरवाइज़ अगर आप मशीन से सिल रहे हो तो इस पर दो या तीन सिलाई ज़रूर बनाएं, क्योंकि अगर हम सिलाई नहीं बनाते हैं तो फिर हमें ही दिक्कत होती है। एक बार ऐसे हुआ कि मैंने जल्दी जल्दी में कपड़ा सिला और मैं कहीं जा रही थी तो मैं उसको लेकर के गई पहनने के लिए। अब जब मुझे पहनना हुआ तो वो थोड़ा सा टाइट हो गया, टाइट हुआ भी तो अंदर सिलाई ही नहीं। अब पूछिए मत कि मतलब मैंने कैसे मैनेज किया, कैसे भी करके मैंने एक से डेढ़ घंटे ही पहनना था तो मैंने मैनेज कर लिया। फिर उसके बाद मतलब ये हुआ कि फिर दो सिलाई से तीन सिलाई चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अब हम साइड का सिलेंगे नीचे का, तो ये हो गया नीचे की सिलाई। ऐसे ही हम साइड का सिलाई बनाएंगे, चारों तरफ का ऐसे ही बना लेंगे। एक बात और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी, अगर आप सूट बना रहे हो तो कोशिश करिए कि आप तुरपई सूट बनाएं। तुरपई सूट बहुत ही प्यारा और क्लासी भी लगता है। अगर आप सिलाई बनाते हो तो थोड़ा सा आप, आपका वो कहते हैं ना पहनने के बाद वो जो खुशी होती है तो थोड़ी सी डाउन हो जाएगी। अगर आप तुरपई करते हो तो आप औरों से अलग भी लगोगे और आपकी आपको अच्छा भी लगेगा। अब मैं कैसे समझाऊँ। <laughs> तो ये चीज़ है। फिर इसको हम सिलने के बाद इसको अच्छी तरीके से फोल्ड करेंगे। फोल्डिंग करने के बाद इसको उल्टा करेंगे। फोल्डिंग करके हम फाड़ नहीं रहे हैं। मेरे सब्सक्राइबर लोगों को पता होगा कि मैं पेपर को फोल्ड करती हूँ अच्छे से, जैसे कपड़े धोते हैं वैसे। फिर उसके बाद हम सीधा कर लेते हैं तो वो सीधा हो जाता है। अब कैसा लगा आपको पूरी सिलाई? तो मज़ा आया, बोरिंग किया, ये भी बताइएगा। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक।